So the question is like this, can the strategy of regional resource-based manufacturing help in promoting employment in India? क्या प्रादेशिक संसाधन आदारित विनिर्मान की रणनीती बारत में रोजगार को प्रोनती करने में सहायक हो सकती है? 150 words, 2019 main paper 1 का प्रश्ण resource के बारे में पूछा गया हो, तो 2015-16 में कुछ ऐसा था कि water के बारे में पूछते थे और हिमालाइक का पूरा resource exploitation तो environment angle ज़्यादा था फिर world resource के अंदर Arctic और आफरिका के resources इसके बारे में प्रश्ना कि उनसे बारत को कैसे मदद मिल सकती पर 2013 में कि बारत के अंदर shell और oil gas के resource तो हैं बट बारत उसको ज़्यादा exploit क्यों नहीं कर पा रहा है उसके प्रश्ना तो कुछ न कुछ आते रहा है यहां पर जो प्रश्ना है कि resource based manufacturing को encourage करेंगे तो उससे employment बढ़ सकता है इंट्रोडक्शन में आप लिखेंगे कि क्यों हमने ऐसा करना चाहिए बेजिक चीज वो है कि economic survey में पहले identify और highlight किया गया था कि बारत में agriculture से सिधा हमने जम करके हैदराबाद बैंगलोर में call center बना लिये बट बारत के बहुत सारी public low skilled है तो उनको सबको नौकरी दिलवान या तो manufacturing को focus करो make in India and those type of thing असे अब लिन इंडिया तो किसी को कही न कहीं थोड़ा connect करना है then body part one में आप कुछ उदारण से बात करेंगे resource-based manufacturing और वो भी regional star पे तो region आप identify करो north east India bamboo मिलता है तो bamboo उसे क्या क्या चीज manufacture कर सकते है resource identify करो coastal India में core मिलता है तो उससे भी बहुत सारा furniture और दूसरी चीज़ manufacture करने की कुछ बात सोचे resources के नाम पर बेंगाल में देखो jute jute से भी बहुत सारा television का cover, mobile का cover बना सकते है तो manufacturing हो गया and lastly conclusion, yes resource page manufacturing करेंगे तो उससे jobs तो improve होंगे ही साथ-साथ sustainable development goal भी हो जाएगा so one by one let us check introduction में आप बात करें कि origin origin यह है कि LPG reforms 1991 में लिए उसके बाद बारत सीधा agriculture dominated nation में से सीधा service sector dominated IT call center BPO type job में ग्रो कर गया लेकिन previous economic surveys ने पाया कि यह सब करते करते हमारा manufacturing activities पर हम neglect कर गये हैं हमने ध्यान नहीं दिया और बारत के पास वैसे demographic dividend के नाम पर बहुत सारी young population है लेकिन वो सब population ऐसी है जिनके पास इतनी skill नहीं है कि सब लोगों को अम लोग service sector में IT MBA सब करा के नौकरिया दे सके यह भी data ऐसा नहीं कि आपने याद रखना है क्योंकि यह dairy की बात चल रही हो या कुछ और तो याद कर सकते हैं तो हर एक चीज का बहुत करने का तो cost benefit आचाहिए बट आयो given this data यह योद्ना कुरुक्षेत्र में से मिल जाता है तो bamboo industry कौन कौन से बन सकती है mobile cover, toothpick, pen stand, furniture, coffin, broom, tea coaster, keychain, photo frame, hangar, ashtray, ladder, CD, even water bottle के cover से लिएक बहुत सारी चीज बना सकते हैं बांबू से तरिपूरा के अंदर एक अनुमान है कि bamboo sector की मदद से 20,000 लोगों को नौकरी मिल सकती है तरिपूरा जितना state है उस हिसाब से 20,000 मतलब बहुत बड़ा नंबर है उनके लिए So yes, if we develop this, it can help in job creation तो यह क्या है, resource है, particular region में है और उससे jobs बना सकते है body part 2, coastal area मतलब region है वहां पर resource क्या है, coer, मतलब यह coconut से वो जो छिलके मिलते है और उससे manufacturing और उससे job के अवकाश है कि ना, yes Tamil Nadu, Kerala, Andhra Pradesh, Karnatak, Maharashtra, Goa, Odisha यहां पर हम लोग coer industry पाते हैं क्यूंकि coastal area है coconut husk मिल जाते उसके छिलके, लेकिन presently यह जितने भी छिलके निकलते हैं उसमें से hardly 50% of the coconut husk is used in the coer industry बाकी का सब वो लोग rural area में चूला जलाने के लिए उस्तेमाल करते हैं तो मतलब पूरे-पूरा resource हम लोग use नहीं कर रहे हैं coer industry is not fully developed because finance, research development, storage facility, industrial user के साथ direct connect नहीं insufficient marketing mechanism वगरा की तक्रीप हैं presently coer industry में 7 लोगों को रोजगार मिला है, जिसके अंदर 80% महिलाए है जितने ज्यादा job create होंगे और वही proportion में अगर create हों तो कितनी सारी महिलाओ का gender empowerment भी हो सकता है, so it can help in GDP, employment, labor force participation of the women बहुत फाइदा है तो हम लोगोंने बात करी कि bamboo की, coer की, अब तीसरा region Bengal जहां पर resource है jute और उसकी मदद से manufacturing और jobs कैसे मिल सकते बारत के अंदर cotton के बाद jute वह second most important natural fiber है बारत के करीब 40 lakh farmers इसके cultivation के साथ कहीं पर जुड़े हैं लेकिन वह ज्यादा तर course variety मतलब मोटी और खुरदरी किसम की jute variety का उत्पादन करते हैं उससे वह अनाज store करने की grain bag ही बन सकती है अनाज की थेल या बोरिया बन सकती है लेकिन उनको अच्छे seeds दिये जाए, agriculture training दी जाए और हम लोग finer variety of jute मतलब महीन किसम का यह पैदा करें तो उससे paper भी बना सकते हैं, cushion cover भी बना सकते हैं, mattress, TV, dining table accessory, table mat, सब कुछ In fact, premium quality का jute जो बांगलादेश में बनता है उसको तो विदेशी कंपनिया, air conditioning के जो internal filter और जो भी चीज़े होते हैं, उसमें यूज करते हैं BMW और ऐसी बड़ी काड़ियों के interior बनाने में cover बनाने में भी उसको यूज किया जाता है, so as such it is very premium product, so much scope for export earning and job creation तो बारत के अंदर अगर यह सब किया गया, तो सिर्फ बंगाल और उसके आसपास के इलाके में चार लाख नौजवानों को रोजगार मिल सकता है, ऐसा सब योधना कुरुख शेतर वाले बोलते हैं, so yes there is a scope and lastly conclusion, कि हाँ यह सब किया, thus the regional resource-based manufacturing can greatly help generating employment in India, especially in case of renewable resources, जैसे कि agriculture, bamboo, forest, jude, coir and दूसरे natural fiber-based industry, sustainable goal number 5 भी अचीव होता है, gender equality in job opportunity, याद करो, coir industry में 80% महिलाई काम करती है, और जौब मिला तो महिलाउ का सशक्तिकरान हो गया, goal 10, reduced inequality या समानता कम होगी, then decent work, economic growth, goal 12, responsible consumption and production, जिम्मेदार रूप से उपवोग और उतपादन किया जाए, अगर हम लोग प्लास्टिक की थैली छोड़के ये जूट, bamboo, coir का सब यूज करेंगे, तो वो responsible consumption भी है, so these are the benefits and so we can encourage them, we should encourage them, ये प्रस्न में लोग mistake क्या कर सकते है directive word क्या है, can regional resource-based manufacturing increase the jobs, क्या हो सकता है, तो logical structure में आपने जवाब अंत में क्या लाना है, yes हो सकता है, या बोल दो ना नहीं हो सकता है, अब क्यूंकि 150 words ही अपने पास हैं, तो ना नहीं हो सकता है, सब favor against में लिखने गए, तो उतनी logical structuring वो word limit में हम लोग कर रही नहीं सकते, so therefore you should simply pick one side, जैसे कि मैंने side ले लिया कि हाँ कर सकते हैं, yes it can help and move in that direction, और हाँ हाँ करते जवाब बना दो, कुछ geography optional subject के student है, तो वो तो negative में भी इसका जवाब बना सकते हैं, for example, कि कैसे कुछ ऐसे natural resources हैं, जो बारत में दीरे-दीरे कम हो रहे हैं, and as a result employment की opportunity कम हो रही है, या फिर कि जो बंगाल का प्रदेश बारत के तरफ है, वहाँ पर वो जो soil और water quality unsuitable है, तो वहाँ पर finer jute variety बन नहीं सकती, जैसा कि बांगलादेश के पास जो एकदम fertile land और अच्छे water के सारे resources चले गए, लेकिन general studies के student के पास इतना apex इतना है कि वो इतनी PhD और analysis करके दिखाई, और वो भी 150 words के अंदर, तो वो सब में हमने जाना नहीं, सब हो सकता है hypothetically, हाँ हाँ करके लिख सकते हैं, एक्जामपल देना बहुत ज़रूरी है, जूट कोयर, बांबू, हवाबाजी में काम नहीं चलेगा, लेकिन साथ वी साथ, इसके बहुत सारे long list of product की बांबू में से यह 25 जात की चीज़ बन सकती है, तो long list is not required, 4-5 बड़ी चीज़ के नाम लिखे, environment benefit वो मैंने lastly conclusion में लिखा, वो तो वहाँ तक ठीक है, body part में बहुत जादा पर्यावरान को यह लाग बो लाब उसकी हमने चर्चा नहीं करने, क्योंकि यहाँ पर focus होना जाए job creation कितना होगा North East India में 1947 की, मतलब आजादी के इतने सालों के बाद भी bamboo industry क्यों develop नहीं हो पाई, insurgency का problem वगेरा, वो यहाँ पर नहीं पूछा, यहाँ यहाँ एसा नहीं, examine critically why it was not developed, नहीं पूछा है लिखना नहीं है, Supreme Court ने करनाटक, गोवा, ओडिसा वगेरा जगों पर mining operation को बैन किया है क्योंकि उससे environment को harm होता था, and as a result, वहाँ पर job creation, ultra regional resource based manufacturing का job तो कम हो गया है, वो बात सही है, बट वो logical structuring को हम लोग follow नहीं कर रहे हैं, और दूसरी बात, अगर हम लोग NSO, National Statistical Organization, जो GDP का data calculate, compute करता है, उसकी classification में जाए, तो वो mining sector को अलग sector गिनते हैं, manufacturing को अलग गिनते हैं तो उस हिसाब से भी, वो mining operation में बहुत जाने में मजा नहीं है, और दूसरा, यह बात है कि mining, उसे metal मिलता है, metal से manufacturing होता है, वगएरा, but 150 words में कितनी बिर्बल की खिच्री आप, वो खीचने में मुश्किल होगी, कुछ लोग fishery, dairy की भी बात लेख सकते हैं, but वो allied sectors of agriculture, यहां कुछ लोगो टीडी सामें जाते हैं कि जम्मू कश्मीर और North East India के अंदर call center jobs, या फिर उत्राखंड में ऐसा adventure tourism करने के बहुत अवकाश हैं, और उससे बहुत सारे jobs create हो सकते हैं, बात सही है लेकिन नहीं पूछा है, वो सब आप जो कह रहे हैं, adventure tourism that is service sector job, यहां पर हमको क्य क्या पूछा गया है, manufacturing and resource-based manufacturing jobs की बात है, so don't digress to the other parts of BDP, contemporary question है, more than D-2 years का span है, medium to tough question बोल सकते हैं, क्यूंकि logically सोच के इसको frame करके जवाब बनाना है, तो 10 में से मुझे लगता है जाद अतलोग 4-5 मां के आसपास खेला होगा, so that was there, now the last question is on mass transport, वो भी देख लेते हैं, but before that let us take a break for 5 minutes और उसके बाद हम ये वाला जवाब भी देख लेते हैं, so this is the question, जिन लोगों को break लेना है वो break ले लो, बाकी लोग ये प्रशन पढ़ते रहो, और फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे,